प्यारे पिता परमेश्वर, ये अच्छे से समय के लिए हम धन्यवाद करते हैं परमेश्वर। सारे लोगों को परमेश्वर आप आशीर्वाद कीजिए। जो भी लोग परमेश्वर ये वचन को सुनने वाले हैं, जो अध्ययन करने वाले हैं, सारे लोगों को परमेश्वर आपके आशीर्वाद से परमेश्वर आप भर दीजिए। ऐसा आप करने वाले हैं, इसके लिए धन्यवाद करते हैं। यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं पिता, आमीन। भजन संहिता 89। मैं यहोवा की सारी करुणा के विषय सदा गाता रहूँगा। मैं तेरी सच्चाई पीढ़ी से पीढ़ी तक बताता रहूँगा, क्योंकि मैंने कहा तेरी करुणा सदा बनी रहेगी, तू स्वर्ग में अपनी सच्चाई को स्थिर रखेगा। तूने कहा मैं, मैंने अपनी चुने हुए से बचा वाचा बांधी है, मैंने अपने दाऊद से शपथ खाई है। मैं तेरी वश को सदा स्थिर रखूँगा और तेरी राजगद्दी की पीढ़ी से पीढ़ी तक बनाए रखूँगा। हे यहोवा, स्वर्ग में तेरे अद्भुत काम की और पवित्रों की सभा में तेरी सच्चाई की प्रशंसा होगी, क्योंकि आकाश मंडल में यहोवा की तुल्य कौन ठहरेगा? बलवंतों के पुत्रों में से कौन है जिसके साथ यहोवा की उपमा दी जाएगी? परमेश्वर पवित्र लोगों की गोष्ठी में अत्यंत प्रतिष्ठा, प्रतिष्ठा के योग्य और अपने चारों ओर सब रहने वालों से अधिक भय योग्य है। ये सेनाओं के परमेश्वर यहोवा, ये याह, तेरे तुल्य कौन सामर्थी है? तेरी सच्चाई तो तेरे चारों ओर है। समुद्र के गर्व को तू ही तोड़ता है। जब उसके तरंगा, तरंग उठते हैं तब तू उनको शांत कर देता है। तूने रहब को घात किए हुए के समान कुचल डाला और अपने शत्रुओं को अपने बहुबल से तितर-बितर किया है। आकाश तेरा है, पृथ्वी भी तेरी है, जगत और जो कुछ उसमें है उसे तू ही ने स्थिर किया है। उत्तर और दक्षिण को तू ही ने सिरजा। ताबोर और हे-, हेरमोन तेरा नाम का जय जयकार करते हैं। तेरी भुजा बलवंत है, तेरा हाथ शक्तिमान और तेरा दाहिने हाथ प्रबल है। तेरे सिंहासन का मूल धर्म और न्याय है, करुणा और सच्चाई तेरा आगे आगे चलती है। क्या ही धन्य है वह समझ जो आनंद के ललकर को पहचानता है। हे यहोवा, वे लोग तेरे मुख के प्रकाश में चलते हैं, वे तेरे नाम के हेतु दिन भर मगन रहते हैं और तेरे धर्म के कारण महान हो जाते हैं, क्योंकि तू उनके बल की शोभा है और अपनी प्रसन्नता से हमारे सिंह को ऊंचा करेगा। क्योंकि हमारी ढाल यहोवा की ओर से है, हमारा राजा इज़राइल के पवित्र की ओर से है। एक समय तूने अपने भक्त को दर्शन देकर बातें की और कहा, मैंने सहायता करने का भार एक वीर पर रखा है और प्रजा में से एक को चुनकर बढ़ाया है।
मैंने अपनी दास दाऊद को लेकर अपनी पवित्र तेल से उसका अभिषेक किया है। मेरा हाथ उनके उसके साथ बना रहेगा और मेरी भुजा उसे दृढ़ रखेगी। शत्रु उनको तंग करने न पाए और न कुटिल जन उसको दुख देने पाए। मैं उन उसके शत्रु को उसके सामने से नष्ट करूँगा और उसके बैरियों पर विपत्ति डालूँगा, परंतु मेरी सच्चाई और करुणा उस पर बनी रहेगी और मेरे नाम के द्वारा उसका सिंह ऊँचा हो जाएगा। मैं समुद्र को उसके हाथ के नीचे और महान नदों को उसके दाहिने हाथ के नीचे कर डालूँगा। वह मुझे पुकार के कहेगा, तू मेरा पिता है, मेरा परमेश्वर और मेरा उद्धार की चट्टान है। फिर मैं उसको अपना पहलौठा और पृथ्वी के राजाओं पर प्रधान ठहराऊँगा। मैं अपनी करुणा उस पर सदा बनाए रखूं, रहूं, रखूँगा और मेरे वाचा उसके लिए अटल रहेगा। मैं उसके वश को सदा बनाए रखूँगा और उसकी राजगद्दी स्वर्ग के समान सर्वदा बनी रहेगी। यदि उसके वश के लोग मेरी व्यवस्था को छोड़े और मेरे नियमों के अनुसार न चले, यदि वे मेरे विधियों का उल्लंघन करे और मेरी आज्ञाओं को न माने, तो मैं उसके उनके अपराध का दंड सोटे से और उनके अधर्म का दंड कोड़ों से दूँगा। परंतु मैं अपनी करुणा उस पर से न हटाऊँगा और न सच्चाई त्याग कर झूठा ठहरूँगा। मैं अपनी वाचा न तोड़ूँगा और जो मेरे मुँह से निकल चुका है उसे न बदलूँगा। एक बार मैं अपनी पवित्रता की शपथ खा चुका हूँ, मैं दावीद को कभी धोखा न दूँगा। उसका वंश सर्वदा रहेगा और उसकी राजगद्दी सूर्य के समान मेरे सम्मुख ठहरी रहेगी। वह चंद्रमा के समान और आकाश मंडल के विश्वास योग्य साक्षी के समान सदा बना रहेगा। तो भी तूने अपने अभिषेकित को छोड़ा और उसे तज दिया और उस पर अति क्रोध किया है। तूने अपने दास के साथ की वाचा को त्याग दिया और उसके मुकुट को भूमि पर गिराकर अशुद्ध किया है। तूने उसके सब बाड़ों को तोड़ डाला है और उसके गढ़ों को उजाड़ दिया है। सब बटोही उसको लूट लेते हैं और उसके पड़ोसियों में उसकी नामधराई होती है। तूने उसके विरोधियों को प्रबल किया और उसके सब शत्रुओं को आनंदित किया है। फिर तू उसके तलवार की धार को मोड़ डाल देता है और युद्ध में उसकी पाँव जमने नहीं देता। तूने उसका, उसका तेज हर लिया है और उसके सिंहासन को भूमि पर पटक दिया है। तूने उसकी जवानी को गढ़ाया और उसको लज्जा से ढांप दिया है। हे यहोवा, तू कब तक लगातार मुँह मोड़े रहेगा? तेरा, तेरी जल जलाहट कब तक आग के समान भड़की रहेगी? मेरी स्मरण कर कि मैं तेरा अनि-, अनित्य हूँ।
तूने सब मनुष्य को क्यों व्यर्थ सिरजा है? कौन पुरुष सदा अमर रहेगा? क्या कोई अपने प्राण को अधोलोक से बचा सकता है? हे प्रभु, तेरी प्राचीन काल की करुणा कहाँ रही, जिसके विषय में तूने अपनी सच्चाई की शपथ दाऊद से खाई थी? हे प्रभु, अपने दासों की नाम दराई की सुधि ले। मैं तो सब सामर्थी जातियों को का बोझ लिए रहता हूँ। तेरे उन शत्रुओं ने तो है यहोवा तेरे अभिषेकित के पीछे पड़कर उसकी नाम धराई की है। यहोवा सर्वदा धन्य रहेगा। आमीन, फिर आमीन। भजन संहिता नब्बे। हे प्रभु, तू पीढ़ी से पीढ़ी तक हमारे लिए दाम बना है। इससे पहले कि पहाड़ उत्पन्न हुए या तूने पृथ्वी और जगत की रचना की, वरन अना अनादिकाल के अनंत काल तक ही तू ही परमेश्वर है। तू मनुष्य को लौटाकर मिट्टी से ले जाता है और कहता है, हे आदमियों लौट आओ, क्योंकि हजार वर्ष तेरी दृष्टि में ऐसा है जैसा कल का दिन जो बीत गया, या जैसे रात का एक पहर। तू मनुष्य को धारा में बहा देता है और वे स्वप्न से ठहरते हैं। वे बोर को बढ़ने वाली घास से समा, घास के समान होते हैं। वह बोर को फूलती और बढ़ती है और सांझ तक कटकर मुरझा जाती है। क्योंकि हम तेरे क्रोध का से भस्म हुए हैं और तेरी जल जलाहट से घबरा गए हैं। तूने हमारी अधर्म के कामों को अपने सम्मुख और अपने छिपे हुए पापों को अपने मुख की ज्योति में रखा है। क्योंकि हमारे सब दिन तेरे क्रोध में बीत जाते हैं। हम अपने वर्ष शब्द के समान बिताते हैं। हमारी आयु के वर्ष सत्तर तो होते हैं और चाहे बल के कारण अस्सी वर्ष भी हो जाए तो भी उनका घमंड केवल कष्ट और शोक की शोक है। वह जल्दी कट जाती है और हम जाते रहते हैं। तेरे क्रोध की शक्ति और अपने भय के योग्य तेरे रोष को कौन समझता है? हमको अपने दिन गिनने की समझ दे कि हम बुद्धिमान हो जाए। ये यहोवा, लौट आ, कब तक और अपने दासों पर तरस खा। बोर को आप हमें अपनी करुणा से तृप्त कर कि हम जीवन भर जय जयकार और आनंद करते रहे। जितने दिन तू हमें दे, दुख देता आया और जितने वर्ष हम क्लेश भोगते आए हैं, उतने ही वर्ष हमको आनंद दे। तेरा काम तेरे दासों को और तेरा प्रताप उनकी सनातन पर प्रकट हो। हमारे परमेश्वर यहोवा की मनोहरता हम पर प्रकट हो। तू हमारे हाथों का काम हमारे लिए दृढ़ कर, हमारे हाथों के काम को दृढ़ कर।
भजन संहिता इक्यानवे। हे परम प्रधान के छाए हुए स्थान में बैठा रहे, वह सर्वशक्तिमान की छाया में ठिकाना पाएगा। ये यहोवा के विषय कहूँगा, मैं यहोवा के विषय कहूँगा, वह मेरा शरण स्थान और गढ़ है, वह मेरा परमेश्वर है, मैं उस पर भरोसा रखूँगा। वह तुझे बहेलियों के जाल से और महामारी से बचाएगा। वह तुझे अपनी पंखों की आड़ में ले लेगा और तू उनके परों के नीचे शरण पाएगा। उनकी सच्चाई तेरे लिए ढाल और झिलम ठहरेगी। तू न रात के भय से डरेगा और न उस तीर से जो दिन को उड़ता है, न उस में उस मरी से जो अंधेरे में फैलती है और न उस महारोग से जो दिन दोपहरी में उजा उजाड़ता है। तेरे निकट हजार और तेरे दाहिने ओर दस हजार गिरेंगे, परंतु वह तेरे पास न आएगा। परंतु तू अपनी आँखों से दृष्टि करेगा और दुष्टों के अनंत को देखेगा। हे यहोवा, तू मेरा शरण स्थान ठहरा ठहरा है। तूने जो प्रदान परम प्रधान को अपने दाम मान लिया है, इसीलिए कोई विपत्ति तुझ पर न पड़ेगी, न कोई दुख तेरे डेरे को के निकट आएगा। क्योंकि वह अपने दूतों को तेरे निमित्त आज्ञा देगा कि जहाँ कहीं तू जाए वे तेरी रक्षा करें, वे तुझको हाथों हाथ उठा लेगा। ऐसा न हो कि तेरा तेरे पाँवों में पत्थर से ठेस लगे। तू सिंह और नाग को कुचलेगा, तू जवान सिंह और अजवर अजगर को लटा देगा। उसने जो मुझसे स्नेह किया है, इसलिए मैं उसको छुड़ाऊंगा। मैं उसको ऊंचे स्थान पर रखूंगा, क्योंकि उसने मेरे नाम को जान लिया है। जब वह मुझको पुकारे तब मैं उसकी सुनूंगा। संकट में मैं उसके संग रहूंगा, मैं उसको बचाकर उसकी महिमा बढ़ाऊंगा। मैं उसको दीर्घायु से तृप्त करूंगा और अपने किए हुए उद्धार का दर्शन दिखाऊंगा। भजन संहिता बयानवे। यहोवा का धन्यवाद करना भला है, हे परम प्रधान, तेरे नाम का भजन गाना। प्रातः काल को तेरी करुणा और प्रति रात तेरी सच्चाई का प्रचार करना। दस तार वाले बाजे और सारंगे पर और वीणा पर गंभीर स्वर से गाना भला है, क्योंकि ये यहोवा, तूने मुझको अपना काम से आनंदित किया है और मैं तेरे हाथों के कामों के कारण जय जयकार करूँगा। ये यहोवा, तेरा काम क्या ही बड़े हैं, तेरी कल्पनाएं बहुत गंभीर है। पशु समान मनुष्य इनको नहीं समझता और मूर्ख इसका इन विचार नहीं करता कि दुष्ट जो घास के समान फूलते फूलते हैं और सब अनर्थकारी जो प्रफुल्लित होते हैं, वह इसीलिए होते हैं कि वे सर्वदा के लिए नष्ट हो जाए।
परंतु ये यहोवा तू सदा विराजमान रहेगा, क्योंकि ये यहोवा तेरे शत्रु, हाँ तेरे शत्रु नष्ट होंगे, सब अनर्थकारी तितर बितर होंगे। परंतु तेरी, तेरा सिंह तूने जंगली सांड का सा ऊँचा किया है। मैं टटके तेल से चुपड़ा गया हूँ। मैं अपने शत्रुओं पर दृष्टि करके और उन कुकर्मियों का हाल जो मेरे विरुद्ध उठे थे सुनकर संतुष्ट हुआ हूँ। धर्मी लोग खजूर के समान फूले फलेंगे और लेबनान के देवदार के समान बढ़ते रहेंगे। ये यहोवा के भवन में रोपे जाकर हमारे परमेश्वर के आंगनों में फूले फलेंगे। वे पुराने होने पर भी फलते रहेंगे और रस भरे और लह लहा लहाते रहेंगे, जिससे वह यह प्रकट हो कि यहोवा सच्चा है, वह मेरी चट्टान है और उसके में कुटिलता कुछ भी नहीं। भजन संहिता तिरानवे। यहोवा राजा है, उसने महात्म्य का पहिरावा पहना है। यहोवा पहिरावा पहने हुए और सामर्थ्य का फेटा बांधे हैं। इस कारण जगत स्थिर है, वह नहीं टलने का। ये यहोवा, तेरी राजगद्दी अनादिकाल से स्थिर है, तू सर्वदा से है। ये यहोवा, महानदों का कोलाहल हो रहा है, महानदों का बड़ा शब्द हो रहा है, महानद गरजते हैं, महासागर के शब्द से और समुद्र की महातरंगों से विराजमान यहोवा अधिक महान है। तेरी चितावनियाँ अति विश्वास योग्य है। ये यहोवा, तेरे भवन को युग युग पवित्रता ही शोभा देती है। भजन संहिता चौरानवे चौरानवे। ए यहोवा, हे बदला लेने वाले परमेश्वर, हे बदला लेने वाले परमेश्वर, अपना तेज दिखा। ये पृथ्वी के न्यायी उठ और घमंडियों को बदला दे। ये यहोवा, दुष्ट लोग कब तक, दुष्ट लोग कब तक डिग मारते रहेंगे? वे बकते और तिटाई की बातें बोलते हैं, सब अनर्थकारी बड़ाई मारते हैं। ये यहोवा, वे तेरी प्रजा को पीस डालते हैं, वे तेरी निज बाग को दुख देते हैं। वे विधवा और परदेसी का घात करते और अनाथों को मार डालते हैं और कहते हैं, याह ने देखेगा, याकूब का परमेश्वर विचार न करेगा। तुम जो प्रजा में पशु सरीके हो, विचार करो, और ये मूर्खों, तुम कब बुद्धिमान बनोगे? जिसने कान दिया, क्या वह आप नहीं सुनता? जिसने आँख रची, क्या वह आप नहीं देखता? जो जाति जाति को डांट ताड़ ताड़ना देता और मनुष्य को ज्ञान सिखाता है, क्या वह नहीं नहीं न सम, समझाएगा? यहोवा मनुष्य की कल्पनाओं को जानता है कि वे मिथ्या है।
ये याह, क्या ही धन्य है वह पुरुष जिसको तू ताड़ना देता है और अपनी व्यवस्था सिखाता है, क्योंकि तू उसको विपत्ति के दिनों में उस समय तक चैन देता रहता है, जब तक दुष्टों के नए गड्ढा नहीं खोदा जाता। क्योंकि यहोवा अपनी प्रजा को न तजेगा, वह अपने निज बाग को न छोड़ेगा, परंतु न्याय फिर धर्म के अनुसार किया जाएगा और सारे सीधे मन वाले उससे पीछे पीछे हो लेंगे। कुकर्मियों के विरुद्ध मेरी ओर कौन खड़ा होगा? मेरी ओर से अनर्थकारियों का कौन सामना करेगा? यदि यहोवा मेरा सहायक न होता तो क्षण भर में मुझे चुपचाप होकर रहना पड़ता। जब मैंने कहा मेरे पाँव फिसलने लगा है, तब ये यहोवा तेरी करुणा ने मुझे थाम लिया। जब मेरे मन में बहुत सी चिंताएँ होती हैं, तब ये यहोवा तेरी ही हुई शांति से मुझको सुख सुख होता है। क्या तेरे तेरे और दुष्टों के सिंहासन के बीच संधि होगी, जो कानून की आड़ में उत्पात मचाते हैं? वे धर्मी का प्राण लेने को दल बांटते हैं और निर्दोष को प्राण दंड देते हैं। परंतु यहोवा मेरा गढ़ और मेरा परमेश्वर मेरी शरण की चट्टान ठहरा है। उसने उनका अनर्थक काम उन्हीं पर लौटाया है और वह उन्हें उन्हीं की बुराई के द्वारा नष्ट करेगा। हमारा परमेश्वर यहोवा उनका सत्यानाश करेगा। प्यारे पिता परमेश्वर, आज भी परमेश्वर हमने जो भी वचन परमेश्वर हमने पढ़ी, वैसा जो भी लोग परमेश्वर ये वचन को सुने परमेश्वर, उन्हें परमेश्वर आपके बल से परमेश्वर आप बल दीजिए दीजिए परमेश्वर। परमेश्वर ये वचनों में परमेश्वर जो जीवन है परमेश्वर, वो परमेश्वर एक नया जीवन लेकर परमेश्वर उनके आत्मा को परमेश्वर और भी परमेश्वर स्थिर खड़े रहने के लिए आप मदद कीजिए परमेश्वर। एक नया बल से अपने सारे लोगों को परमेश्वर आपके वचनों के द्वारा परमेश्वर आपने भर दिया, बल दिया, इसके लिए धन्यवाद करते हैं। यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं पिता, आमीन।